Hello student, welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, आपकी अपनी एजुकेटर। बेटा जैसे कि आपको पता है कि हमारे चैनल पे आपको हर तरीके के olympiads की डिटेल मिलती है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़्यादा interesting olympiad, that is drawing olympiad. आपने साइंस olympiad के बारे में सुना है, मैथ्स के बारे में सुना है, कंप्यूटर के बारे में सुना है, लेकिन ड्राइंग एक ऐसी चीज़ है जिसमें मेरे को ऐसा लगता है बहुत बच्चों का इंटरेस्ट होता है कि हम ड्राइंग में कुछ करें, और ख़ास तौर से जब वो olympiad लेवल पे हो। तो जिन बच्चों को ड्राइंग में इंटरेस्ट है ना, ये olympiad उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, बिलीव मी। सो बच्चों, indian talent olympiad का ही एक और olympiad है, जैसे कि उसमें साइंस का भी होता है, आपका कंप्यूटर का भी होता है, तो इसी तरीके से एक और सब्जेक्ट है जिसमें drawing olympiad में भी कंडक्ट होता है, ठीक है। कौन कराता है? Indian talent olympiad. तो आप ये कह सकते हो कि पेरेंटल बॉडी है आपकी indian talent olympiad, और वो कंडक्ट कराता है आपका International Drawing Olympiad को कंडक्ट कराता है। अब इसके बारे में आप जान लीजिए, क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको ये नहीं पता होता कि हम इसमें कैसे, किस तरीके से फॉर्म भर सकते हैं, किस क्लास से किस क्लास तक होता है। सो ये सारी डिटेल के लिए आपको हमारा वीडियो एंड तक देखना होगा, और साथ ही साथ अगर आप नए हैं चैनल के अंदर तो फटाफट आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी हैं वो हर एक वीडियोस को ध्यान से देखिए, because आपको हर एक वीडियो में एक न्यू olympiads के बारे में डेफिनेटली पता चलेगा, उसमें कुछ ना कुछ नई बातें आपको पता चलेगी, ठीक है। सो बच्चों, हम बात करते हैं International Drawing Olympiad की। देखिए आपके सामने सारी चीज़ें हमने यहाँ पे ऑलरेडी लिखी हैं कि जो आपका International Drawing Olympiad होता है, ये एक ऐसा एग्जाम है जो कंडक्टेड होता है once a year at the national level in your school, ठीक है। हर एक साल होता है, नेशनल लेवल में होता है, एक आपके स्कूल में होते हैं। Apart from excelling in academics, it is important for the student to focus on the soft skill. देखिए, पढ़ाई हर कोई करता है एंड वो इम्पोर्टेंट भी है डेफिनेटली, लेकिन उसके साथ साथ जो आपकी अपनी स्किल होती है ना, कभी-कभी हम पढ़ने के वजह से हम अपनी जो स्किल्स होती हैं उसको नहीं आगे कर पाते, उसको फोकस नहीं कर पाते। तो ये बेसिकली उन बच्चों के लिए एग्जाम बहुत ही ज़्यादा सफल होगा जिन बच्चों को अपनी पढ़ाई के साथ ये करने का भी बहुत इंटरेस्ट होता है। सो आप इसमें पार्ट ले सकते हैं। So there are many student in India who have exceptional drawing skills. बहुत अच्छी उनकी एक्सेप्शनल ड्राइंग स्किल्स होती हैं, है ना। So school engage student in such activity in the free time to encourage your young talents. Means हमारे जो यंग टैलेंट्स हैं उनके अंदर इस चीज़ का इंकरेजमेंट के लिए कि ऐसा नहीं है कि पढ़ाई के चलते हमें अपने शौक ख़त्म कर देने हैं। हमारा जो एक कहते हैं ना कि आपकी हॉबीज़ क्या है, तो बच्चे लिखते हैं ड्राइंग हॉबीज़ होती हैं। सो उसे ख़त्म नहीं करना है, आपको इस तरीके के olympiads में पार्ट लेना है जिसकी वजह से आपकी जो स्किल है वो भी आपके साथ पैरेलली चल सके अलॉन्ग विद योर स्टडीज़, ठीक है। So teachers are in a better position to identify the student who are interested in the different art forms, ठीक है। ये बच्चे को जानने के लिए टीचर्स ही समझ सकते हैं।
So activities conducted in a school are enough for the teacher to identify the imagination. आपकी इमेजिनेशन टीचर समझ पाती है। And the very important thing कि ये किस क्लास से किस क्लास होता है, ये हमारे पेरेंट्स का भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं। सो क्लास वन से लेके क्लास टेन तक के बच्चे दे सकते हैं। सो ये पर्टिकुलरली वीडियो किसी से भी स्टूडेंट तक बेस्ड नहीं है, ये हर एक देख सकता है, पेरेंट्स देख सकते हैं, हर कोई देख सकता है, जिसकी वजह से आप अपने आसपास के लोगों को भी बोल सकते हो कि अगर आप इस क्लास में हो, आपको ड्राइंग में इंटरेस्ट है, तो इस तरीके के olympiads को आप जरूर दीजिए, ठीक है। बाकी डिटेल आपको इस वीडियो में मिल ही जाएगी। So objective behind such exam is to enhance and sharpen the activities, आपकी जो क्रिएटिविटी है अमंग देम, ठीक है। सो इसका क्या है, आपकी क्रिएटिविटी को आगे उभार के आना। So it allows student to maintain a balance between the academics and the co curricular activity. देखिए क्या होता है, अगर हम कोई चीज़ अपने, अगर कोई एग्जाम होता है ना तो हम उसको देते हैं और बहुत ही मन से करते हैं, लेकिन अगर आप सोचिए कि हम अपनी डेली पढ़ाई के साथ साथ कॉपी पेन लेके ड्राइंग करेंगे तो शायद ये कुछ दिन तो चलेगा बट ये मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जब आप एग्जाम दोगे ना तो डेफिनेटली आप उसको प्रैक्टिस करोगे, तो ये आपके दोनों चीज़ों को, एकेडमिक्स को भी और को करिकुलर एक्टिविटीज़ को बैलेंस कर सकता है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं ना कि हमें अपनी पढ़ाई के साथ कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ करनी चाहिए जो आपकी अपनी पर्सनालिटी में चार चाँद लगाता है। सो ये उसी का एक पार्ट है, आप समझ लीजिए, ठीक। So drawing is the best form of the expression which reveals true imagination. Drawing सबसे बढ़िया एक कह सकते हैं बेस्ट फॉर्म होता है एक्सप्रेशन का, कुछ एक्सप्रेस करना है ड्राइंग, ठीक है, and which reveals the true imagination को रिवील कराता है। तो बच्चों how to participate, the very big question कि हम पार्टिसिपेट कैसे करें, है ना। सो पार्टिसिपेट करने के लिए student can contact their teacher, like आप अपने स्कूल में बात करिए, अपने टीचर से बात करिए। Indian Talent Olympiad is one such organisation which believes in bringing out the hidden talent in student through the drawing competition. देखिए बच्चों ये एक्चुअली बहुत होता है, एज अगर बात किया जाए कि इतने ढेर सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ड्राइंग में बहुत इंटरेस्ट होता है, लेकिन हम सर्च करते हैं कि हमें कोई एक ऐसा कंपटीशन मिल जाए जहाँ पे हम अपने ड्राइंग करें और हमें उससे कुछ छोटा मोटा गिफ्ट मिले। बेटा ये तो आपका एक इंटरनेशनल है, drawing olympiad है। सो, ऐसे olympiads में या ऐसे कंपटीशन में पार्ट लेने पे डेफिनेटली आपकी हॉबी भी निकल रही है और साथ ही साथ आप दोनों तरीके से बैलेंस हो रहे हो, ठीक है। सो, ये वही काम है जो आपके हिडन टैलेंट को निकालने में काम कर रहा है Indian Talent Olympiad. So it is based in Mumbai, ठीक है। अब आप बात करते हैं school register online and opt for the olympiad exam. School register करता है ऑनलाइन और ऑप्ट करता है। So this is the best platform for the talented student. जो हमारे टैलेंटेड बच्चे हैं उनके लिए ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है जहाँ पे वो अपने इंटरेस्ट को, अपने आर्ट के एप्टीट्यूड को शोकेस कर सकते हैं। So olympiad play एक very important role in nurturing the child future. Definitely आपको एक नेशनल लेवल के कंपटीशन को फेस कराने में आपको बहुत हेल्प करता है, ठीक है। So this exam is conducted आपके अपने स्कूल में होता है। टीचर शुड इनकरेज स्टूडेंट, बच्चों को इनकरेज करते हैं कि आप मतलब इस पर्टिकुलर olympiad से पार्ट लीजिए।
So the very important thing कि indian talent olympiad रिवॉर्ड करता है, आपको क्या करता है, प्राइज देता है, आपको अवार्ड देता है जब आप ऐसे olympiads में पार्टिसिपेट करते हो, जीतते हो तो, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि क्या क्या काम कर रहा है, that is conducted once in a year drawing olympiad. Excellence आपकी drawing, sketching, painting, like academics के अलावा आप इसमें भी फोकस कर सकते हैं। So there are many student in India who have actually क्या है, बहुत ही अच्छी स्किल्स होती हैं। सो ड्राइंग कंपटीशन इस क्लास के बच्चों के लिए होता है, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं। सो, अगर हम बात करते हैं सिलेबस की, तो सिलेबस क्या है, it is according to the age and the class of the student. ये किसके अकॉर्डिंग होता है, एज एंड द क्लास। देखिए अब अगर छोटे बच्चों से कहते हैं कि एक पूरी की पूरी किसी इंसान की फोटो बना दे तो नहीं पॉसिबल है। सो, ये डिपेंड करता है कि आप किस क्लास में हैं, उसके अकॉर्डिंग उसका सिलेबस होता है। सो, एग्जाम होता है वन से टेन के बीच में, syllabus is for different for each class, हर एक क्लास के लिए अलग होता है। So student are tested on the ability to draw, किस पे टेस्टेड होता है कि किस तरीके से आप ड्रॉ कर पाते हो, अपनी क्रिएटिविटी को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हो, थीम क्या देते हो, ठीक है, कलर कॉम्बिनेशन क्या रखते हो, टॉपिक्स क्या लेते हो, क्या उस पेंटिंग से आप मैसेज कन्वे कर पाते हो और कितना ट्रैक कर पाते हो, ठीक है। So each and every child has a unique ability कि अपने आप को एक्सप्रेस करने के, and drawing is one of the subject that improve the concentration, motivated and also convey message in the best possible way. आपको किसी चीज़ को कुछ समझाना होता है ना, तो ऐसा होता है कि उस चीज़ के पिक्चर, देखिए अभी जैसे हमने आपको समझाया तो हमने पीछे यहाँ पे क्या लगा दी है पिक्चर, कि किस तरीके से इमेजिनेशन किया जा सकता है। तो सिमिलरली ड्राइंग एक ऐसा सब्जेक्ट होता है ना जिसमें आपको कोई चीज़ किसी को समझाना है तो बेस्ट पॉसिबल वे होता है कि आप उसकी इमेज लगा दीजिए, पीछे इमेज चलती रहेगी और आपको समझ आ जाएगा। लेट सपोज अगर हम बात करते हैं पिक्चर देखने की, तो पिक्चर देखने में क्यों मजा आता है, क्योंकि हम उसमें किसको देख रहे होते हैं, हम एक्टर एक्ट्रेस को देख रहे होते हैं, जो भी जिस थीम पे पिक्चर होती है उसका एक पूरा इमेजिनेशन होता है, है ना। तो सिमिलरली ड्राइंग को आप ऐसा रिलेट कर सकते हैं कि कोई भी चीज़ अगर आपको मैसेज कन्वे करना है तो एक drawing is the best possible way कि वो मैसेज को कन्वे कर पाता है। क्लियर? तो आप जरूर दीजिए अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो। Class level drawing competition are conclude are conducted in all the school, हर एक स्कूल में होता है जो कि एक नेशनल लेवल पे एक कंडक्ट किया जाता है और इसका बहुत इंपॉर्टेंस होता है। अब सिर्फ ये बात नहीं है कि आप इसलिए कर रहे हो बिकॉज आपको इंटरेस्ट है, ये इंपॉर्टेंस भी बहुत होता है बिकॉज जब आप किसी ऐसे कंपटीशन को पार्ट करते हो और जीतते हो, आपको अवार्ड मिलता है, तो बहुत ही ज़्यादा आपकी एकेडमिक्स में भी वो हेल्प करता है आगे जाके भी इनफैक्ट, ठीक है। So student are given cash award, scholarship, excellence certificate, medal, जो कि आपके, आपका जो खुद का टैलेंट है ना वो पूरी दुनिया देख रही होती है, है ना। सिर्फ एक घर पे कॉपी से बनाने में आप जब इस तरीके के कॉम्पिटिशन पार्ट लेते हो तो दुनिया आपके बारे में जानती है कि आपके अंदर एक्चुअली टैलेंट है जो बाहर निकल के आ रहा है। Clear? So student who draw well and express their stroke believed to be a very talented. So drawing skill built at any age, the earlier they start, the better it to be a excel. Clear? So how to prepare? The very important thing कि कैसे प्रिपेयर किया जाए। सो प्रिपेयर करने के लिए आपको क्या करना होगा, सिलेबस को समझना होगा।
They need to refer to a good resource in the form of workbook. अब इनके पास वर्कबुक का भी एक सुविधा होता है जिससे आप उससे बेटर रिसोर्स आपको मिल सकता है, ठीक है। अर्ली प्रिपरेशन इज ऑलवेज, देखिए कोई भी चीज़ का एग्जाम अगर कल है तो ऐसा नहीं है आज आप पढ़ोगे तो डेफिनेटली वो आपका इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। तो हर चीज़ के पहले से तैयारी की जाती है और ठीक अगर आप पहले करते हो तो उसका रिजल्ट डेफिनेटली अच्छा आता है। So student practice drawing on their own, looking at the picture, अपने आइडियाज़ आप ला सकते हैं, बेस्ट पॉसिबल वे से उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। Preparing for drawing competition is not a challenging task. I don't know कि ये एक बहुत ही ज़्यादा ऐसा होता है कि हमें उसके लिए बहुत तैयारी करनी है, नहीं, ये आपका एक हिडन टैलेंट है ना, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा एक चैलेंजिंग कोई टास्क नहीं है ये। So you need to have your perceptive in place, take some time, draw करिए, अच्छे से उसको सोचिए, ठीक है। So you can refer to previous drawing, add and create and decide your view and start at the eye level. So बच्चों अगर हम बात करते हैं कि ये किसके लिए अच्छा होता है, जो बच्चे फाइन आर्ट्स में जाना चाहते हैं, जो आर्किटेक्चर में जाना चाहते हैं, आगे जाके कहते हैं ना कि आपका क्या ड्रीम है, तो बच्चे कहते हैं आर्किटेक्चर बनना है, मेरे को इंटीरियर डिजाइनिंग करना है, फैशन डिजाइनिंग करना है, तो आपकी उस चीज़ के लिए ना ये एक पाथ है, ये कह सकते हो ये स्टार्टअप है, जिसको आप स्टार्ट अभी से करेंगे तो आप इस लेवल पे पहुंचने में बहुत ज़्यादा देर नहीं होगी, ठीक है। Since the pattern ideology exam का अलग होता है, student need to prepare for the IDO exam separatively. तो बच्चों अगर हम बात करते हैं, those who prepare for the drawing automatically score well in the creative ability test which is conducted at the various college and university में भी होता है फॉर द क्रिएटिव कोर्सेज के लिए। अब बात करते हैं वर्कबुक की, तो drawing olympiad की जो वर्कबुक है फॉर द इंटरनेशनल एग्जाम के लिए भी होती है वर्कबुक्स, और वो अवेलेबल है हर एक क्लास मीन्स क्लास 1 से 10 के लिए, ठीक है। सो स्टूडेंट रेफर कर सकते हैं, उन बुक को ले सकते हैं, वर्कबुक परचेज कर सकते हैं, आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से निकल ले सकते हैं, खरीद सकते हैं एट अ नॉमिनल कॉस्ट। इस पर्टिकुलर पे बहुत से पेरेंट्स की भी क्वारीज होती है कि हमें वर्कबुक कहाँ से मिलेगी, बिकॉज बच्चों के olympiads पेपर आ रहे हैं। तो देखिए उनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट होती है वहाँ पे जाके अगर आप सर्च करेंगे तो आपको उनके वर्कबुक्स को खरीद सकते हैं, ठीक है, जो कि एक नॉर्मल प्राइजेस पे होते हैं। So the book have a class wise topic होता है that student can refer to enhance their, uh, क्या कर सकते हैं आप उसमें अपनी, अपनी जो भी टैलेंट है उसे आप इन्हांस कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें, सो, ये आपके लिए क्या है, this is the better option कि अगर आप में इतना टैलेंट है, आप अच्छी ड्राइंग कर सकते हैं, सो आप इस तरीके के पार्ट में एग्जाम में जरूर पार्ट लीजिए। क्लियर बच्चों। फिर अगर हम बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल भी प्रेजेंट होता है हर in all the drawing book workbooks by the Indian talent olympiad के जरिए। सो स्टूडेंट फाइंड उस वर्कबुक को फाइंड करके अपने आप को ट्रेन कर सकते हैं। पेरेंट्स भी आपके क्या कर सकते हैं, इस चीज़ में आपको मास्टर करने के लिए हेल्प कर सकते हैं। अब आता है drawing monthly practice test series भी आती है। सो indian talent olympiad आपका कंडक्ट कराता है मंथली एग्जाम भी फॉर द ड्राइंग।
ये जो एग्जाम होता है वो क्लास वन से क्लास टेन के लिए होता है, ठीक है, जहाँ पे as the name suggest student are tested every month. हर एक मंथ आपका पेपर होता है अलग-अलग टॉपिक पे, आपके प्रैक्टिस के बेसिस पे, ठीक है। Those who participate in the drawing monthly test are given access to the several other test, आपको उसका एसेस दिया जाएगा। So every month student are tested on one topic which they need to draw in the front of the camera and the upload. मतलब एक कह सकते हो आपके प्रैक्टिस कराई जा रही है, आपको एक टॉपिक दिया जाएगा, उसे आप ड्रॉ करना है कैमरे के सामने और क्या करना है, अपलोड करना है। So monthly test are conducted in the most transparent manner से होता है, ठीक है। So they are online test होता है where student need to sit in the front, मतलब आपको ऑनलाइन होता है जिसमें आपको कैमरे के सामने बैठना है और टेस्ट देना है। Audio video should be switched on at all the time. ऐसा नहीं है कि अगर हम ऑनलाइन दे रहे हैं तो उसमें चीटिंग कर लेंगे, आपका ऑडियो वीडियो सब कुछ हर टाइम क्या होता है, खुला हुआ होता है, ऑन रहता है, ठीक है। So Indian talent olympiad monitor student using the AI के जरिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए आपको चेक कर रहा होता है। तो आपको कोई भी ये नहीं कि आप चीटिंग कर सकते हैं, इट रिकॉर्ड हर चीज़ ऑडियो एंड वीडियो, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि it also announce the monthly winner and giving क्या देता है, पार्टिसिपेंट को कैश प्राइजेस देता है, मेडल्स देता है, एक्सलेंस सर्टिफिकेट देता है। This inspire to the participant. जब आपको कुछ मिलता है तो आप क्या होते हैं, इंस्पायर होते हैं, ठीक है। So to register for the monthly आपको स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन बटन पे जाके विजिट करिए और वहां पे जाके आप देखिए कि आप किस तरीके से पार्ट ले सकते हैं। So here you can select the international drawing olympiad as your preferred subject. अब देखिए ये तो हमने ड्राइंग के बारे में बताया, इसी तरीके से बाकी और सब्जेक्ट्स के बारे में भी जहाँ पे आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। Fill up the detail, pay the fees and you are ready to begin with your drawing particular. हम जिस एग्जाम की बात कर रहे हैं आप उसमें जाके अपनी प्रैक्टिस, अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। सो डिटेल आपको उसमें भरनी है और आप अपना तैयारी करना शुरू कर दीजिए। सो आई होप कि ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गई होगी, क्योंकि बच्चों को ये लगता है कि हमारे पास साइंस, कंप्यूटर, जीके के ही olympiads होते हैं। बहुत से लोगों को नहीं पता कि olympiads हमारे कई सब्जेक्ट्स में होते हैं। डिपेंडिंग कि आपको जिसमें इंटरेस्ट है आप उसको चूज करिए और अपने olympiads के पेपर जरूर दीजिए। ये बार बार हम कहते हैं कि आप अपने एकेडमिक्स के साथ साथ जो आप अपने स्कूल में पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ इस तरीके के पेपर में भी बच्चों पार्टिसिपेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये आगे जाके आपको बहुत बेनिफिट प्रोवाइड करेगा। शायद अभी आपको समझ नहीं आएगा लेकिन आगे जाके उसका बहुत ही बेनिफिट होता है। सो बच्चों आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, क्लियर हुई होगी। सो इसी तरीके के हर तरीके के olympiads के बारे में जानने के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहिए। जितने भी पॉसिबल olympiads हैं, मीन्स जितने भी olympiads चलते हैं उसकी सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ लाते रहेंगे। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care of yourself.